क्वेश्चन नंबर वन, भाषा की सबसे छोटी इकाई है शब्द, स्वर, व्यंजन, वर्ण। राइट आंसर है डी, वर्ण। क्वेश्चन नंबर टू, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण हैं? आंसर है डी। हिंदी भाषा में कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है? आंसर है ए। संयुक्त को छोड़कर हिंदी में मूल वर्णों की संख्या कितनी है? Forty eight. Question number five, स्वर किसे कहते हैं? आंसर है बी, जिसका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा के होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से अग्र स्वर नहीं है। आंसर है ए, अ। हिंदी में स्वरों के कितने प्रकार हैं? आंसर है C, three. Question number eight, Hindi वर्णमाला में अ, अंग और अह क्या है? राइट आंसर है अयोगवाह, जिनके उच्चारण में दीर्घ। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन स्वर नहीं है? आंसर है डी, ण। इलेवन, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के कितने भेद किए गए हैं? आंसर है बी, तीन। वे ध्वनियाँ जो स्वर की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती वह क्या कहलाती हैं? स्वर, शब्द, व्यंजन, संयुक्ताक्षर। आंसर है सी, व्यंजन। निम्नलिखित में से एक स्पर्श व्यंजन है। आंसर है बी, छ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हिंदी वर्णमाला के अंतिम पंचमाक्षरों का उच्चारण स्थान क्या है? आंसर है ए, अनुनासिक। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अंतःस्थ व्यंजन है। आंसर है डी, य, र, ल, व। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, स, श, स और ह व्यंजन है। आंसर है बी, ऊष्म। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, उत्क्षिप्त व्यंजन है। आंसर है डी, ड और ण। क्वेश्चन नंबर एटीन, उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है। आंसर है सी, पढ़ाई में। नाइनटीन, य वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, छ, त्र और ज्ञ की गणना स्वतंत्र वर्णों में नहीं होती क्योंकि? आंसर है ए, यह संयुक्त व्यंजन है। Question number twenty one, Hindi में वर्ण व्यंजन वर्णों की संख्या है। आंसर है C, thirty three. Twenty two, कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी हैं? आंसर है सी, क, ख, ग, घ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, स ध्वनि का उच्चारण स्थान है। आंसर है बी, तालव्य। ट्वेंटी फोर, मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन सी हैं? आंसर है बी, ट, ठ, ड और ढ। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, त, थ, द, ध, स आदि का उच्चारण स्थान है। आंसर है बी, दंत्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, जिन व्यंजनों के उच्चारण में दो ओष्ठों द्वारा श्वास का अवरोध होता है वे क्या कहलाते हैं? आंसर है बी, ओष्ठ्य व्यंजन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, यदि नीचे का होंठ पूरी तरह काट दिया जाए तो किस ध्वनि के उच्चारण में कठिनाई होगी? आंसर है बी, व। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, व व्यंजन का उच्चारण स्थान है। आंसर है डी, दंत्योष्ठ।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, वत्स्य वर्ण व्यंजन कौन सा है? आंसर है ए नौ। थर्टी क्वेश्चन, स्वर रहित र का प्रयोग हुआ है? आंसर है बी पुनर्निर्माण में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्न में से अल्प अल्पप्राण वर्ण कौन सा है, कौन से हैं? आंसर है बी क और ग।
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित।
में से कौन सी बात गलत है? आंसर है बी ब संघोष ओष्ण महाप्राण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, जिनके उच्चारण में स्वरतंत्रियों में कंपन ना हो वो कहलाते हैं। आंसर है सी अघोष ध्वनियाँ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, प्रसन्नता में कौन सी ध्वनि है? आंसर है सी युग्मक ध्वनि। Question number twenty five thirty five, निम्न में से महाप्राण ध्वनि नहीं है। आंसर है ए क। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, अघोष वर्ण कौन सा है? आंसर है डी सौ। थर्टी सेवन, संबल में कौन सी ध्वनि है? आंसर है ए संप्रक्त। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, पंचांग शब्द में उच्चारित ध्वनियों का लेखन निम्नलिखित में से किसमें हुआ है? आंसर है सी पंचांग। साथ ही वीडियो को भी लाइक भी कर दें अगर आप देख रहे हो तो। थर्टी नाइन, द्वित्व का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? आंसर है सी वल्गा, वल्गा जो भी है आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? ए दिया है क, बी दिया है छ, सी दिया है त्र, डी दिया है ज्ञ। आंसर है ए क। इसके बाद आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन, शब्दकोश में श्रद्धा शब्द किस शब्द के पहले आएगा? आंसर है डी श्रमिक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्न में से कौन सा शब्दकोश में सबसे बाद में आएगा? ह्रास, हार्दिक, हृदय, इनमें से कोई नहीं। आंसर है ए ह्रास। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शब्दकोश में सबसे पहले आएगा? इसमें आपको बताना है, इसमें आपको ऑप्शन दिए हुए हैं अंकुर, आकार, अनिरुद्ध, आंकना। इसका राइट आंसर है ए अंकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी फोर, इनमें से कौन सा युग्म अघोष ध्वनि है? इसमें आपको बताना है, इसमें ऑप्शन दे रखे हैं ग, घ, ण, ण, ड, ढ, द, ध, प, फ। इसका राइट आंसर है सी प और फ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, हिंदी वर्णमाला में कुल कितने वर्ण हैं? वर्ण आपको बताने हैं जो कि कुल हैं हमारे फिफ्टी टू। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी सिक्स, इसमें आपको करना है सुमेलित करना है आपको, इसे मतलब बताना है कि कौन सा ठीक है।
इसमें आपका राइट आंसर है, इसमें बताना है आपको ज अंतष्ट, य तालव्य, थ मूर्धन्य, ड दंत्य दे रखा है आपको। इसमें आपको सही सही आंसर बताना है, जिसमें आपका राइट आंसर दिया गया है बी। टू, ए का होगा टू, ए का टू मतलब तालव्य, जो है तालव्य। ऐसे ही बी का है वन, बी का वन मतलब अंतस्थ्य। शायद इसमें बी का आंसर रॉन्ग दिया है, इसलिए इसमें बी में कट किया हुआ है। इसके बाद आप देख लेना फोर्थ, थ का है फोर्थ दंत्य और ड का है थ्री मूर्धन्य। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है आगे को।
सेवन जो कि आपको दिख रहा है, ध्वनि किसकी लघुत्तम इकाई है? आंसर है डी भाषा की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, लघुत्तम वाग ध्वनि को कहते हैं, क्या कहते हैं? आंसर है ए वर्ण। Question number forty nine, Hindi में वर्ण कितने प्रकार के हैं? आंसर है सी दो प्रकार के। क्वेश्चन वर्णमाला में मात्रा का अर्थ बताना है। इस ऑप्शन दे रखे हैं ध्वनि का परिमाण, वर्णों का क्रम, वर्ण की मात्राएं या फिर वर्ण के उच्चारण में लगने वाला समय। राइट आंसर जो कि है डी, वर्ण के उच्चारण में लगने वाला समय। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, निम्नलिखित में से अवोग अवोगवाह किसे कहा गया है? आंसर है डी विसर्ग को। फिफ्टी टू, विसर्ग का उच्चारण किसकी तरह होता है? आंसर है बी ह की तरह। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, बिना अवरोध के उच्चारित होने वाले वर्ण कहलाते हैं? आंसर है ए स्वर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, वर्ण की परिभाषा है? आंसर है ए बिना किसी सहायता के बोले जाने वाले वर्ण। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, य र ल व किस प्रकार के व्यंजक है? आंसर है डी अंतस्थ। फिफ्टी सिक्स, इनमें से उष्ण व्यंजन कौन सा है? आंसर है ए। फिफ्टी सेवन, महाप्राण वर्ण का अर्थ है? आंसर है सी। इनमें से कौन ओष्ठ्य वर्ण है? आंसर है सी उ उ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, ई ई किस प्रकार के वर्ण हैं? आंसर है तालव्य। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, आ वर्ण है? आंसर है ए अनुनासिक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, अर्थ परिवर्तन की दशाओं की संख्या कितनी है? आंसर है सी थ्री। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for.